नमस्ते, welcome to creative fashion. आज हम BOAT NECK CUTTING के सारे details और बेसिक सारे देखने वाले हैं, तो आप ये प्लीज़ वीडियो एंड तक देखिएगा। और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कीजिएगा ताकि आपको सारे हमारे stitching से रिलेटेड सारे वीडियो के नोटिफिकेशंस मिलते रहे। आज हम BOAT NECK BLOUSE का cutting देखने वाले हैं princess cut blou के ऊपर। साथ ही में बोटनेक का cutting किस तरह से होता है इसके सारा बेसिक हम देखने वाले हैं। तो चलो हम शुरू करते हैं। हमारे जो front neck कितना लेना होता है बोट नेक में, हमारी ब्रॉडनेस कितनी रखनी है नेक की, इसके सारे details मैंने यहाँ पर बताए हुए हैं। यहाँ पर जो मेजरमेंट्स है वो है लेंथ हमारे 14 inch, chest 38 inch, full bust 40 inch, waist हमारी 34 इंच, एपेक्स पॉइंट 10.5 इंच पर है, shoulder seven and half inch, arm hole seven inch, neck width front neck और बैक नेक का मैंने यहाँ पर मेजरमेंट नहीं दिया क्योंकि ये हम drafting करते समय देखेंगे। तो चलो हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ब्लाउज का बेसिक drafting कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम शोल्डर, आर्म होल के ये जो सारे मेजरमेंट्स हैं ये डाल लेते हैं। ये हमारा सब पहला हो चुका है, किस तरह से ये शोल्डर का, अ, drafting, आर्म होल का drafting किस तरह से करते हैं, ये सारा हो चुका है। तो यहाँ पर देखो हमने ये डबल कार्ड शीट लिया है और साइड में हमने 2 इंच छोड़कर एक लाइन ड्रॉ की है। अब क्योंकि हम यहाँ पर princess cut blou का drafting करने वाले हैं इसलिए हमने यहाँ पर 2 इंच छोड़कर लाइन ड्रॉ की है। अब हम यहाँ पर हमारा ब्लाउज के सारे बेसिक drafting करेंगे। यहाँ पर सबसे पहले हम शोल्डर का मेजरमेंट लेंगे 7.5 इंच, आर्म होल का मेजरमेंट है 7.25 इंच, 7.25 इंच पर मार्किंग करना है यहाँ से। तो यहाँ पर बराबर से हमने आर्म होल का मार्किंग किया। अब यहाँ पर हम लेंथ ले लेंगे। लेंथ हमारी तैयार 14 इंच है, प्लस हाफ इंच ऐड करके 14.5 पर मार्किंग किया। चेस्ट का मेजरमेंट हमारा 38 इंच है तो उसका 1/4 करके उसमें हाफ इंच ऐड करके 10 इंच पे मार्किंग किया। अब यहाँ नीचे की ओर वेस्ट की जो लाइन है, जितनी हमारी चेस्ट की लाइन है उतनी ही हम वेस्ट की लाइन लेंगे 10 इंच। 10 इंच पर यहाँ पर मार्किंग किया। अब ऊपर से नीचे तक ये स्ट्रेट लाइन हमें ज्वाइंट करनी होती है क्योंकि हम यहाँ पर princess cut blou का drafting करने वाले हैं। यहाँ से यहाँ शोल्डर स्लोप हमने पौना इंच लिया। यहाँ से यहाँ नेक विड्थ हमें ये 3 इंच ले ली है। ये हम बस हमारी गाइडलाइन के लिए नेक विड्थ ले रहे हैं क्योंकि BOAT नेक का drafting करने के बाद ये नेक विड्थ हमारी नहीं रहेगी। यहाँ पर हमने शोल्डर स्लोप की लाइन ज्वाइंट कर दी। यहाँ पर हम बैक के आर्म होल ड्रॉ कर लेंगे इस कर्व की मदद से।
अब हम फ्रंट के आर्म होल का drafting यहाँ पर करेंगे। यहाँ पर हम फ्रंट और बैक दोनों का drafting कर रहे हैं क्योंकि ये डबल कार्ड शीट है। उसके बाद हम बैक अलग करके उस फ्रंट के ऊपर princess cut blou का drafting करेंगे। यहाँ पर देखो इस तरह से हमने आर्म होल का शेप देना है। आधा इंच अंदर की तरफ लिया और यहाँ कर्व की मदद से हम फ्रंट के आर्म होल का शेप दे देंगे। तो ये हमारा पहले हो चुका है किस तरह से आर्म होल करना है, फिर भी यहाँ पर मैं शॉर्ट में बता देती हूँ। अब यहाँ पर देखो, यहाँ नेक विड्थ हमें कितनी रखनी है, यहाँ हम बोट नेक का drafting करने वाले हैं। तो नेक विड्थ हम चाहे जितनी रख सकते हैं बोट नेक में। यहाँ पर हमें देखना है हमें शोल्डर स्ट्रिप हमारी कितनी रखनी है। आप दो इंच की रखना चाहते हो, डेढ़ इंच की, तीन इंच की रखना चाहते हो, आप रख सकते हो। अगर आप डेढ़ इंच की रखना चाहते हो तो उसमें हाफ इंच ऐड करके दो इंच पे मार्किंग कर लेना है, लेकिन ये मार्किंग हमारा शोल्डर स्लोप के लाइन पर ही होना चाहिए। इस प्रकार अगर आप दो इंच की विड्थ रखना चाहते हो अपनी शोल्डर स्ट्रिप की, तो उसमें हाफ इंच सीम अलाउंस का ऐड करके ढाई इंच पर मार्किंग करना है। इस तरह से हमें यहाँ पर बोट नेक का मार्किंग करना है। ये फिर जो रह जाती है वो हमारे बोट नेक की विड्थ हो जाएगी, नेक की विड्थ। तो यहाँ पर पाँच इंच हमारी नेक की विड्थ हो गई है। यहाँ पर देखो ये शोल्डर स्लोप की लाइन है, इसके ऊपर ही हमारा cutting आएगा, इसीलिए हमने यहाँ पर सबसे पहले शोल्डर स्लोप की लाइन ड्रॉ कर दी है। ऊपर का पार्ट कोई मायने नहीं रखता। तो यहाँ से यहाँ हमारा cutting होगा। अब हम देखेंगे कि हमें फ्रंट का नेक कितना लेना है। तो फ्रंट का नेक कितना लेना है ये पूरा डिपेंड होता है हमारे CHEST SIZE के ऊपर। मिनिमम हमें यानी कम से कम हमें फ्रंट का नेक कितना लेना है और ज़्यादा से ज़्यादा कितना लेना है, इसका एक मेथड है। तो आप यहाँ पर चेस्ट वाइज फ्रंट का नेक ले सकते हो। इसका मैंने एक चार्ट बनाया है, वो भी हम देखेंगे, लेकिन हम पहले यहाँ पर समझ लेंगे कि ये किस तरह से drafting होता है। तो आप जितना फ्रंट नेक आप चार्ट अनुसार ले लीजिएगा या थोड़ा एक आध इंच ज़्यादा भी ले सकते हो, लेकिन उससे कम नहीं ले सकते जितना कि हमने चार्ट में बताया है। अब जितना आपने फ्रंट का नेक ले लिया है उससे ज़्यादा आपके नेक की विड्थ यानी ब्रॉडनेस आपकी ज़्यादा आनी चाहिए, तभी जाके आपका बोट नेक बन सकता है, बोट नेक का शेप आ सकता है। सपोज आपका ये फ्रंट नेक जो है वो साढ़े तीन इंच है और आपकी ब्रॉडनेस जो है वो साढ़े चार या साढ़े पाँच इंच होनी चाहिए, या उससे ज़्यादा भी रहे तो भी चल सकती है। लेकिन आपने अगर साढ़े तीन इंच ली है और ब्रॉडनेस भी आपने साढ़े तीन इंच ही ली है तो आपका वो राउंड शेप बन जाएगा, आपका वो बोट शेप का नहीं बनेगा। तो यहाँ पर आपने साढ़े तीन इंच लिया है या साढ़े चार इंच लिया है, आप ज़्यादा ले सकते हो चार्ट के अनुसार, मैंने मेजरमेंट जो दिए हैं उसके अनुसार आप लीजिएगा।
तो आप उसके अनुसार ले लीजिएगा या उससे ज़्यादा रख सकते हैं, लेकिन उससे कम नहीं रख सकते। तो इस तरह से आपका ये शेप बन जाएगा। तो यहाँ पर देखो, एक हमारा ये मेथड पूरे समझ में आ गया कि जितनी आप फ्रंट का नेक लोगे उससे ज़्यादा आपको आपकी नेक की विड्थ ज़्यादा रखनी है, तभी जाके हमारा बोट नेक का शेप बनेगा। तो यहाँ पर देखो ये साढ़े तीन इंच है। अब यहाँ पर हम बैक का देखो करेंगे। बैक के लिए हमने दो इंच पर रखा है नेक, तो आप यहाँ पर दो इंच भी रख सकते हो या फिर आपने जितना फ्रंट का ले लिया है उतना भी रख सकते हो या फिर आप डीप भी रख सकते हो बैक की ओर। ऐसा कोई बंधन नहीं है कि आगे की ओर बैक नेक बोट नेक है तो पीछे की ओर आपको बोट नेक ही रखना है। आप चाहे छोटा भी रख सकते हो, एक इंच का रख सकते हो या फिर जितना फ्रंट का है उतना रख सकते हो या फिर डीप रख सकते हो। इस तरह से आप ले सकते हो। तो यहाँ पर हम दो इंच पर मार्किंग कर देंगे बैक की ओर और बोट नेक का शेप दे देंगे। अब हमें यहाँ पर एक चीज़ ध्यान में रखनी है कि ये दोनों मार्किंग हो जाने के बाद हमें ये नेक राउंड मेजर करना होता है। तो ये नेक राउंड किस तरह से मेजर किया जाता है और क्यों मेजर करना है वो भी हम देखेंगे। तो यहाँ पर देखिएगा, ये मैंने छोटे पैटर्न बनाया हुआ है, ये बैक का है और ये फ्रंट का है। और सपोज इसका जो नेक है, फ्रंट का नेक और बैक का नेक, ये हमने हमारे drafting के अनुसार ले लिया है। यानी बैक का नेक हमने दो इंच और फ्रंट का नेक हमने साढ़े तीन इंच रखा है। तो ये शोल्डर जॉइंट होने के बाद हमें ये पूरा नेक राउंड मेजर करना होता है। तो क्यों मेजर करना है? अगर आपके बैक में या फ्रंट में दोनों साइड में प्लैकेट्स नहीं है, यानी हुक्स यानी ओपनिंग, आपका जो ओपनिंग है वो साइड में है, यानी कि आप साइड में जिप लगा रहे हो और बैक में भी आपका पूरा पैक है और फ्रंट में भी पैक है, तो उस टाइम आपको ये नेक मेजर करना होता है। हाँ, अगर आपका बैक में हुक है तो आपको नेक राउंड मेजर करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये इजीली आपके सर, आ, सर के अंदर से चला जाएगा आपका जो पैटर्न है। लेकिन ये दोनों तरफ पैक है, फ्रंट और बैक की ओर, तो आपको ये राउंड मेजर करना होता है। तो ये क्यों मेजर करना है? क्योंकि ये राउंड जो है वो आपके सिर के राउंड से, आपका जो सिर का राउंड में जो मेजरमेंट आएगा उससे ये एक आध इंच तो ज़्यादा होना चाहिए, तभी जाके ये आपके सिर के ऊपर अंदर चला जाएगा ये पैटर्न, चाहे ड्रेस हो, कुर्ती हो या ब्लाउज हो। जब आपका है ओपनिंग नीचे आगे की ओर या पीछे की ओर, तो इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो फिर अगर ये राउंड कम पड़ जाता है तो आपको एक तो इसकी ब्रॉडनेस यानी नेक विड्थ बढ़ानी होगी, या तो फिर बैक का नेक आपको थोड़ा सा डीप लेना होगा। तो इस प्रकार ये हमें करना होता है। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि जो हमारा सिर का मेजरमेंट है वो किस तरह से नापते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक छोटा सा ड्राइंग किया हुआ है, इसके ऊपर मैं समझा देती हूँ कि यहाँ हमें किस तरह से ये नापना होता है।
तो यहाँ पर देखो, ये मैंने ये छोटा सा ड्राइंग किया है। यहाँ इसके ऊपर देखो, टेप को हमारे फोरहेड के ऊपर से इस तरह से राउंड में रखना है, पूरी गोलाई में लेकर हमें ये नापना होता है हमारा सिर का मेजरमेंट। ये जितना आता है उसके अकॉर्डिंग हमारा नेक का जो राउंड है, मैंने जो अभी दिखाया वो हमारा आना चाहिए। बैक और फ्रंट दोनों मिलके दोनों नेक के राउंड हमारे सिर के राउंड के मेजरमेंट के जितने आने चाहिए या एक आध इंच उससे ज़्यादा आना चाहिए, तो इसलिए हमें इसकी ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ पर अब हम चार्ट देखेंगे कि हमें चेस्ट वाइज फ्रंट का मिनिमम यानी कम से कम कितना मेजरमेंट लेना है। यहाँ पर हमारा फ्रंट नेक चार्ट है फॉर BOAT NECK CUTTING, यानी आगे का गला बोट नेक कटाई के लिए मैंने यहाँ पर चार्ट बनाया है। ये चार्ट चेस्ट वाइज है और हर एक चेस्ट के अनुसार यहाँ पर हमने फ्रंट नेक की डेप्थ यानी आगे का गला कितना लेना है उसका यहाँ पर मेजरमेंट दिया हुआ है। यहाँ पर जो मेजरमेंट्स है ये हमें कम से कम लेने हैं। यहाँ पर मैं एक उदाहरण देती हूँ। यहाँ पर अगर आपका CHEST SIZE 34 इंच है और आपका फ्रंट का नेक हमने यहाँ पर सवा तीन इंच दिया हुआ है, इसका मतलब आपको सवा तीन इंच से नेक आगे का गला नहीं लेना है। आप यहाँ पर सवा तीन इंच या उससे ज़्यादा एक आध इंच बोट नेक के लिए ले सकते हो, लेकिन आप सवा तीन इंच से कम नहीं ले सकते क्योंकि ये स्टैंडर्ड मेजरमेंट है। अगर आप इसके, इससे कम लेते हो तो वो नेक आपको कंफर्टेबल नहीं होगा। तो इस चार्ट के अनुसार आज चेस्ट वाइज आप बोट नेक के लिए फ्रंट का नेक का मेजरमेंट ले सकते हो। तो यहाँ पर देखो फ्रंट और बैक का हमने दोनों का यहाँ पर drafting कर दिया है। अब हम यहाँ पर cutting करेंगे। बैक का cutting देखो इस तरह से, यहाँ से यहाँ इस तरह से होगा। तो ये हमने डबल कार्ड शीट लिया हुआ था, तो हम ये जो नीचे का कार्ड शीट है वो इसके मेजरमेंट के अकॉर्डिंग कट कर देंगे बैक के। तो ये देखो हमने कट कर दिया है। ये बैक का हमारा कार्ड शीट है, पैटर्न है। तो यहाँ पर देखो एक चीज़ हम बहुत इंपॉर्टेंट है, ये जो बैक का पैटर्न है इसको यहाँ पर जहाँ एरो दिखाया है यहाँ पर आधा इंच नीचे की ओर आप आ, कम कर दीजिएगा वेस्ट साइज में। तो ये हमारा बैक का हो गया। अब हम जो फ्रंट का पैटर्न है इसके ऊपर हम princess cut blou का drafting करेंगे। तो यहाँ पर ये जो सबसे पहले ये आर्म होल और नेक का हम cutting कर लेंगे फ्रंट नेक के अकॉर्डिंग। तो ये बैक नेक के अकॉर्डिंग है, तो ये हम कट कर देते हैं। तो हमारा ये कट हो चुका है, हमने आर्म होल और नेक का cutting फ्रंट नेक के अकॉर्डिंग कर दिया है। अब यहाँ पर देखो ये हमने टक्स पॉइंट की लाइन ड्रॉ कर दी है, जो कि हमारा टक्स पॉइंट 10 इंच है। तो यहाँ पर हमने सवा दस इंच पर ये टक्स पॉइंट की लाइन बना दी है। अब यहाँ पर देखो हमारा यहाँ फ्रंट की ओर हमें हाफ इंच एक्स्ट्रा लेना है।
साइड में और वो लाइन हमें सीधे नीचे तक ड्रॉ कर देनी है, क्योंकि हमारा आर्म होल में एक डाट आने वाला है हाफ़ इंच का, इसलिए हम हाफ़ इंच की ये लाइन बढ़ा देते हैं। अब देखो वेस्ट में भी हमारा डाट आने वाला है, तो वो डाट हमें कितना लेना है उसका हम सबसे पहले कैलकुलेशन करेंगे, उसके बाद हमें यहाँ वेस्ट में चेंजेस करने हैं वेस्ट लाइन में। तो यहाँ पर देखो ये हमने यहाँ पर फुल बस्ट हमारा 40 इंच है और वेस्ट हमारी 34 इंच है और यहाँ पर ये छोटा सा पैटर्न मैंने बनाया है। यहाँ पर देखो वेस्ट साइज में हमारा डार्ट आएगा। यहाँ पर सबसे पहले मैं ये हाफ कर देती हूँ क्योंकि हमारा पैटर्न जो है वो हाफ है। तो यहाँ पर हमारे आर्म होल की साइड में हाफ इंच का इस तरह से डार्ट आने वाला है और जो वेस्ट साइज है वहाँ पर हमारा सवा इंच सवा इंच के डार्ट आने वाले हैं। तो यानी कि ये पूरा होल डार्ट हमारा ढाई इंच का होगा और ऊपर की तरफ हमारा आर्म होल में हाफ इंच का डार्ट आएगा। तो ये दोनों डार्ट मिलकर हमारे एक साइड में तीन इंच और दूसरे साइड में तीन इंच, यानी कि पूरा हमारे फ्रंट में जो डार्ट आएगा वो छः इंच का आएगा। तो क्योंकि हमारे फुल बस्ट और वेस्ट में सिक्स इंचेस का डिफरेंस है, इसीलिए ये सारा हमारा डार्ट पूरा मिला के छः इंच का होना चाहिए, इसीलिए ये हमारा कैलकुलेशन है। तो यहाँ पर देखो हमारे वेस्ट जो है थर्टी फोर इंच है, उसका वन फोर्थ साढ़े आठ इंच है, प्लस उसमें हमें डार्ट ऐड करना है ढाई इंच, तो वो हो गया पूरा ग्यारह इंच, यानी हमारी वेस्ट लाइन जो होगी वो ग्यारह इंच की होगी, इसीलिए हमारी वेस्ट लाइन बढ़ा के हमें ग्यारह इंच की करनी है। ठीक है, तो आप समझ लीजिएगा छः इंच का डिफरेंस है, इसीलिए देखो नीचे की ओर ढाई इंच और ऊपर की तरफ हाफ इंच, यानी दोनों मिलके हमारा थ्री इंच का डार्ट, दोनों तरफ के मिलकर छः इंच के डार्ट हो गए। अब यहाँ पर हमारी जो वेस्ट लाइन है वो हमारी साढ़े आठ इंच है, तो वो डार्ट मिलाकर हमारी ग्यारह इंच हो जाती है, ढाई इंच का डार्ट मिलाकर ग्यारह इंच हो जाती है। तो अब हम देखते हैं हमारी वेस्ट लाइन कितनी है यहाँ से यहाँ तक, और फिर उसे ग्यारह इंच की हम कर लेंगे। तो यहाँ से यहाँ हमारी वेस्ट लाइन है साढ़े दस इंच की, यानी हमें ग्यारह इंच करने के लिए इसे हाफ इंच बढ़ाना होगा। हमने हाफ इंच बढ़ा ली। अब जहाँ से हमारी नेक है, नेक लाइन से हमें ये इस तरह से तिरछी लाइन ड्रॉ कर देनी है। ये हमने ड्रॉ कर दी। ये हमने हाफ इंच क्यों बढ़ाया आपके समझ में आया होगा, क्योंकि हमने डार्ट के लिए मेजरमेंट इसमें ऐड किया है। अब ये हमारा हो गया। अब हमें यहाँ से यहाँ हमारा टक्स पॉइंट फिक्स करना है। टक्स पॉइंट के लिए हमारे फुल बस्ट का दसवां भाग प्लस उसमें क्वार्टर इंच ऐड करना है। तो ये हो गया बराबर से सवा चार इंच। सवा चार इंच पे मार्किंग किया। अब ये सीधी लाइन नीचे की तरफ हमने ड्रॉ कर दी। अब यहाँ से यहाँ डेढ़ इंच ऊपर की तरफ एक लाइन हमें खींचनी है, तो ये डेढ़ इंच पर हम एक लाइन बना देंगे। दोनों साइड में डेढ़ इंच लेके ये स्ट्रेट लाइन हम खींच देंगे।
ये इस जो पैटर्न है, इसको हम अलग सी पट्टी नहीं लगाएँगे। ये पट्टी, ये सेल्फ पट्टी होगी इस पैटर्न की। अब यहाँ पर हम डार्ट का मार्किंग करेंगे दोनों साइड में सवा इंच का, जो कि हमने कैलकुलेशन देखा है। तो ये सीधे हम ऊपर तरफ़ इस तरह से लाइन ये ज्वाइंट कर देंगे हमारे टक्स पॉइंट को और उस लाइन से नीचे स्ट्रेट हम ज्वाइंट कर देंगे इस तरह से। ये तो ये हमारा princess cut blou ka drafting हो गया डार्ट का। इस तरह से ये पूरा हमारा drafting रेडी हो गया है। अब हम इसको कट कर देते हैं इस पैटर्न को और फिर इसका कपड़े के ऊपर हम cutting करेंगे। तो ऊपर की तरफ़ सबसे पहले हमें आर्म होल चेक करना है कितना है, तो ये साढ़े आठ है, उसका हाफ करना है सवा चार इंच, वहाँ पर मार्किंग कर दिया। अब ये प्रिंसेस लाइन हम टक्स पॉइंट को हमारे ज्वाइंट कर देंगे। तो आप कर्व का इस्तेमाल कर सकते हो या हाथ से भी यहाँ पर शेप दे सकते हो। तो सही से आप इसे लगाकर शेप के अनुसार यहाँ पर बराबर से ये लाइन ड्रॉ कर दीजिएगा। थोड़ा सा हाथ से कर्व दे दोगे तो भी चलता है। अब आर्म होल की साइड में हम हमारे डार्ट का मार्किंग करेंगे, जो कि हम हाफ इंच ऊपर की तरफ लेने वाले हैं। यहाँ क्वार्टर इंच और दूसरी साइड में क्वार्टर इंच, इस तरह से ये हाफ इंच का डार्ट हमारा यहाँ पर आएगा। ये हम इस कर्व से ज्वाइंट कर देंगे। दोनों साइड में हमने डार्ट को कर्वेड शेप देकर उस लाइन को ज्वाइंट कर दिया है। यहाँ पर ये हमारा डार्ट आएगा और यही हमारी cutting लाइन भी होगी। अब हम इस पैटर्न को कट कर देते हैं। तो ये हमारा पूरा princess cut blou ka drafting हो गया, जो कि हमने आर्म होल में हाफ इंच का और नीचे की तरफ सवा सवा इंच का डार्ट ले लिया है। तो इस प्रकार ये हो गया। अब हम इसका cutting कर देते हैं। तो ये पर देखो हमने cutting कर दिया है। ये नीचे का डार्ट है, ये ऊपर का डार्ट है, ये दोनों हम निकाल देंगे और ये हमारे दो मेन पैटर्न हो गए। ये रहे हमारे फ्रंट के दो पैटर्न। तो हम इसका cutting कर देंगे। ये हमारा बैक का पैटर्न है, तो ये तीनों हम कपड़े के ऊपर रखकर कट कर देंगे। तो ये स्लीव पैटर्न है, ये फ्रंट के दो पैटर्न है और ये बैक का पैटर्न है। ये सारे पैटर्न हमारे रेडी है। अब हम कपड़े के ऊपर cutting कर देंगे। तो हम Designer Blouse स्टिच करने वाले हैं, तो उसके लिए देखो ये रॉ सिल्क का कपड़ा लिया है, लाइनिंग का कपड़ा है और उसके ऊपर लगाने के लिए ये नेट का ट्रांसपेरेंट कपड़ा लिया हुआ है। हम इसमें साइड जिप और पैड भी अटैच करने वाले हैं, तो इसीलिए CHEST SIZE के अनुसार ये पैड हमने लिए हुए हैं दो।
और ये हमारी जिप है, जो इनविजिबल जिप है, जो हम साइड में लगाने वाले हैं। तो शुरू करते हैं हम। सबसे पहले हम cutting करेंगे इसका। तो cutting करने के लिए सबसे पहले हमें जो रॉ सिल्क का हम ना हमारा मेन फैब्रिक है उसके ऊपर हम cutting करेंगे, उसके बाद हम लाइनिंग के ऊपर कट करने वाले हैं। तो सबसे पहले हमने मेन फैब्रिक के ऊपर हमारा बैक का पैटर्न और फ्रंट के दो पैटर्न रख दिए हैं। स्लीव हमने नहीं रखा क्योंकि स्लीव हम सिर्फ नेट के बनाने वाले हैं, ट्रांसपेरेंट रखने वाले हैं। यहाँ पर बैक के पैटर्न के आगे हमने डेढ़ इंच का सीम अलाउंस लिया हुआ है, जो कि हमने drafting करते वक्त नहीं लिया था। ये फ्रंट का पैटर्न है, ये हमने फोल्डेड साइड पे रखा है और बैक का पैटर्न भी हमने फोल्डेड साइड पर रखा है क्योंकि हम यहाँ पर साइड जिप लगाने वाले हैं, इसलिए दोनों पैटर्न हमारे फोल्डेड साइड पे आएंगे। यहाँ पर फ्रंट के पैटर्न के आगे क्वार्टर इंच हमने मार्जिन लिया हुआ है, जहाँ पर हमारे फ्रंट का दूसरा पैटर्न अटैच होने वाला है। और ये जो दूसरा पैटर्न है फ्रंट का, उसके साइड में हमने डेढ़ इंच का सिलाई मार्जिन लिया हुआ है, जो कि हमने drafting करते वक्त नहीं लिया था, इसलिए हमने यहाँ पर डेढ़ इंच सिलाई मार्जिन लिया हुआ है। ये मैं थोड़ा डार्क कर देती हूँ ताकि अच्छे से दिखे। और यहाँ पर इसके आगे भी हमने क्वार्टर इंच का मार्जिन लिया हुआ है, जहाँ पर हमारे ये फ्रंट के दोनों पार्ट अटैच होने वाले हैं। तो इस प्रकार ये मार्जिन लेके हमने यहाँ पर रख दिया है। अब हम इसकी पूरी तरह से cutting करेंगे। ये हमारा मेन रॉ सिल्क का फैब्रिक है। cutting करने के बाद हम ये नेट के ऊपर रखकर, नेट के फैब्रिक के ऊपर रखकर नेट कट करने वाले हैं। तो हम ये कट कर देते हैं। कट करने के बाद देखो आपको यहाँ पर अच्छे से दिखेगा कि हमने कहाँ पर कितना मार्जिन रखा है। तो जहाँ पर हमारा जॉइंट होने वाले हैं फ्रंट के दो पार्ट, वहाँ पर हमने क्वार्टर इंच का मार्जिन रखा है और साइड में डेढ़ इंच का सिलाई मार्जिन हमने रखा हुआ है, बैक की ओर भी और फ्रंट की ओर भी। तो इस तरह से किस कहाँ पर कितना मार्जिन रखना है ये आप देख लीजिएगा और cutting कर लीजिएगा। अब हम नेट के फैब्रिक के ऊपर इसे रखकर cutting करेंगे। नेट के फैब्रिक के ऊपर रखने के बाद हम थोड़ा एक्स्ट्रा का फैब्रिक लेकर नेट कट करने वाले हैं। तो यहाँ पर देखो हमने स्लीव का पैटर्न भी रख दिया है क्योंकि स्लीव हम नेट के लगाने वाले हैं। तो यहाँ पर नेट के फैब्रिक के ऊपर भी दोनों फ्रंट और बैक दोनों हमने फोल्डेड साइड पर रखे हैं, स्लीव का पैटर्न रख दिया है और यहाँ पर हमने फ्रंट का पैटर्न रख दिया है। अब इन सब पैटर्न को थोड़ा-थोड़ा एक्स्ट्रा का मार्जिन रखते हुए हम कट कर देंगे। तो यहाँ पर मैं कट कर देती हूँ। कट कट पूरा कट होने के बाद ही मैं यहाँ पर दिखाऊंगी। तो यहाँ पर देखो कट कर लिया है। थोड़ा थोड़ा सा एक्स्ट्रा का मार, अ, कपड़ा रखते हुए मैंने यहाँ पर नेट का फैब्रिक रख, कट कर दिया है। ये जॉइंट होने के बाद नेट का फैब्रिक और मेन फैब्रिक जॉइंट होने के बाद हम ये कट कर देंगे एक्स्ट्रा का फैब्रिक। यहाँ पर हमने स्लीव और बैक साइड में रख दिया है। यहाँ पर सिर्फ हमारे फ्रंट के दो पैटर्न है और लाइनिंग के ऊपर हमें सिर्फ ये फ्रंट के दो पैटर्न ही निकालने हैं क्योंकि हम, अ, यहाँ पर पैड अटैच करने वाले हैं और उसके लिए हमें लाइनिंग की ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ हमने फ्रंट के पैटर्न दो पार्ट ही रखकर लाइनिंग कट कर देना है, बैक और स्लीव हमें नहीं कट करनी है। तो यहाँ पर ये हमने फोल्डेड साइड पे रखा फ्रंट का एक पार्ट, दूसरा पार्ट हमने साइड में रख दिया। अब हम ये बराबर से मैच करते हुए कट करेंगे लाइनिंग। हम लाइनिंग एक्स्ट्रा बिल्कुल भी नहीं लेंगे। यहाँ पर मैं पिनअप कर देती हूँ ताकि कट करते वक्त कपड़ा बिल्कुल सही से कट हो जाए और हिले नहीं। तो ये अच्छे से रख देना है, उसके बाद ही हमें कटिंग कर देना है। ये जब हम पैड अटैच करते हैं उस वक्त हमें तीन लेयर की ज़रूरत पड़ती है फ्रंट साइड में, इसलिए हमने एक्स्ट्रा का लाइनिंग फैब्रिक ले लिया है। और यहाँ पर हमारे थ्री लेयर निकल आ चुके हैं फ्रंट के दोनों पार्ट के। तो ये हमारे मेन फैब्रिक और लाइनिंग है और ये नेट का फैब्रिक है। ये देखो लाइनिंग और मेन फैब्रिक हमने बराबर से कट किया है और नेट का फैब्रिक हमने थोड़ा सा एक्स्ट्रा लेके कट कर लिया है, ये आप नोटिस कीजिएगा। और यहाँ पर ये देखो हमारे दोनों फ्रंट के दोनों पार्ट के तीन तीन लेयर निकल आ चुके हैं, लाइनिंग मेन फैब्रिक और नेट का देखिए। और हमारा जो स्लीव का पैटर्न है वो सिर्फ हमने सिंगल ही है, वो हम सिर्फ नेट का लगाने वाले हैं, नेट के कपड़े का। और बैक का जो पैटर्न है वो हमारा लाइनिंग है, लाइनिंग नहीं है इसमें, सिर्फ हमारा मेन फैब्रिक और नेट का फैब्रिक है। इस तरह से ये हमारा पूरा कटिंग हो गया। इसका stitching का वीडियो मैं अगले पार्ट में दिखाऊंगी और बहुत जल्दी दिखाऊंगी। आपको ये वीडियो कैसा लगा, ट्यूटोरियल कैसा लगा, प्लीज़ मुझे बताइएगा। अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा।